इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Storva Trio 10 Capsule का इस्तेमाल हार्ट अटैक से बचाव के लिए किया जाता है। यह दवाओं का एक संयोजन है जो रक्त वाहिकाओं में थक्का बनने से रोकता है। यह बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स के स्तर को कम करने में भी मदद करता है। Storva Trio 10 Capsule भोजन के साथ प्रतिदिन एक नियत समय पर नियमित रूप से लेना चाहिए। आपको इसे नियमित रूप से अपने चिकित्सक द्वारा निर्धारित समय के अनुसार समान अंतराल पर लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। उपचार की खुराक और अवधि इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। जब तक आप बेहतर महसूस न करें, तब तक इसे लेना बंद न करें जब तक कि आप पूरा कोर्स पूरा नहीं कर लेते। जीवनशैली में बदलाव जैसे कम वसा वाला आहार, व्यायाम और धूम्रपान न करना इस दवा को बेहतर ढंग से काम करने में मदद कर सकता है। पेट में दर्द, अपच, चोट लगना और नाक से खून आना इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। यह दवा आपके रक्तस्राव के जोखिम को बढ़ाती है, इसलिए शेविंग, नाखून काटने और तेज वस्तुओं का उपयोग करते समय सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको मांसपेशियों के लक्षण, दर्द या कमजोरी, त्वचा का पीलापन और गहरे रंग का मूत्र दिखाई देता है। आमतौर पर इस दवा को लेते समय शराब के सेवन से बचने की सलाह दी जाती है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किडनी की कोई बीमारी है। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को अवश्य बताना चाहिए। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।